नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आगे आगे केजरीवाल और पीछे से उसके सारे मंत्री। ऐसा लग रहा है कि केजरीवाल का हाथ जिसके सर पर पड़ा वो जेल जाने की तैयारी में लग गए, क्योंकि इस बीच arvind kejriwal को जब से ईडी का समन मिला है तब से इस बात की चर्चा है कि उसने दो मंत्रियों को आगे बढ़ने के लिए लगभग पृष्ठभूमि तैयार कर ली है, चाहे गोपाल राय या फिर आतिशी, ये दोनों को जिम्मेदारी देने की कोशिश में केजरीवाल था। हालाँकि मीटिंग में तो इस बात की चर्चा की गई कि arvind kejriwal अगर जेल चला गया तो जेल से सरकार चलेगी, लेकिन यह संभव नहीं है। ये तो केंद्र सरकार के ऊपर, ईडी के ऊपर दबाव बनाने के लिए था, क्योंकि arvind kejriwal घूम घूम कर ये कह रहा है, प्रचार कर रहा है कि कोई भी सीएम जो अभी मुख्यमंत्री के पद पर है वो जेल कैसे जा सकता है। संविधान में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है कि किसी सीएम को सीधे जेल में भेज दिया जाए, केवल आरोप के आधार पर पूछताछ के लिए जेल में नहीं रखा जा सकता। ये डर है अंदर का, क्योंकि डिप्टी सीएम को तो गिरफ्तार किया जा चुका था और सीएम के गिरफ्तारी की बारी आई। लेकिन जैसे ही मीटिंग में ये बात चलने लगी कि या तो गोपाल राय को आगे बढ़ाएँ, क्योंकि सबसे वरिष्ठ आम आदमी पार्टी के नेता हैं, शुरुआती दौर से इस पार्टी के अंदर रहे हैं, एंटी करप्शन जब चल रहा था अभियान तो उस समय भी ये साथ थे। तो दूसरी तरफ कुछ लोगों ने आतिशी का नाम भी डाला कि आतिशी अभी महिला है और तेज तर्रार नेता हैं, इनकी छवि दिल्ली में अलग है, ये विक्टिम कार्ड खेलने में माहिर है और केजरीवाल के स्टाइल में ही बात करती है जो गोपाल राय नहीं कर पाते हैं। और दूसरी बात कि ये आतिशी मार्लेना जो है वो एक महिला है जो कि दिल्ली में एक नए तरीके से फिर से खेल कर सकती है, आम आदमी पार्टी के लिए महिला कार्ड भी खेल सकती है। लेकिन इन दोनों का नाम आगे आया और पीछे से घोटाले और विवाद चलते रहे, क्योंकि दोनों ही फंस चुके हैं। एक इन्वायरमेंट के चक्कर में फंसे हैं तो दूसरे महिला और बाल विकास आयोग में फंसे हुए हैं। अब बात पहले करते हैं गोपाल राय की। गोपाल राय इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं, पर्यावरण मंत्री हैं। इन दिनों प्रदूषण पर हंगामा किए हुए हैं कि दिवाली में पटाखे छूटे तो उसके बाद प्रदूषण का स्तर बढ़ गया। हमारे पास इतने फंड नहीं है कि हम लंबे समय की योजना चला सके। लेकिन एक रिपोर्ट सामने आई है और उस रिपोर्ट में कहा गया है arvind kejriwal और उसके इस चहेते मंत्री ने 710 करोड़ रुपया दबा कर रखा है, उसका कोई उपयोग नहीं किया जा रहा। और उसमें भी 710 करोड़ का मामला नहीं है, मामला ये चौदह सौ इक्यानवे करोड़ का है। लेकिन मजबूरी arvind kejriwal की, जो चौदह सौ इक्यानवे करोड़ में दबा के नहीं रख सका और नहीं वो अपने लोगों में इसका बंदरबाट कर सका, क्योंकि हर बार मामला कोर्ट में गया और कोर्ट में जाते ही इनको फिर से उसमें से फंड रिलीज करना पड़ा। एक बार नहीं बल्कि सात बार उस फंड का यूटिलाइजेशन हुआ है चौदह सौ इक्यानवे करोड़ में से, और टोटल सात सौ इक्यासी करोड़ खर्च हुए हैं। लेकिन अभी तक सात बार जो यूटिलाइज हुआ है उसमें से पांच बार इसका उपयोग कोर्ट के आदेश पर करना पड़ा। और यह है जो फंड बनाया गया था, ये भी ट्रिब्यूनल और supreme court के आदेश से ही बनाया गया था कि दिल्ली में पर्यावरण की स्थिति खराब होती है और उसके लिए दिल्ली सरकार को अतिरिक्त फंड की जरूरत है। इसलिए इन्वायरमेंटल कंपनसेशन चार्ज ECC नाम का एक टैक्स लगाया गया। वो गाड़ियों पर लगाया गया जो कि बाहर की गाड़ियां, कॉमर्शियल वाहन जो थे, वो अगर दिल्ली में एंट्री करेंगे तो उसके लिए उन्हें टोल टैक्स के साथ एक और टैक्स देना पड़ेगा ECC, और उसको कलेक्ट करके केंद्र सरकार अगर है या फिर बाहरी टोल टैक्स डिपार्टमेंट यानी कि हाईवे एक्सप्रेसवे में टोल टैक्स लिया जाता है तो उसको कलेक्ट करके सीधे दिल्ली सरकार को सौंप दे। और ये नवंबर 2015 से शुरू हुआ था, जिसमें से जो कॉमर्शियल वाहन थे वो छोटी गाड़ियां जो कॉमर्शियल होगी उसको सात सौ रुपया और जो बड़ी गाड़ियां हैं उसको तेरह सौ रुपया देना होता था दिल्ली में एंट्री के लिए। इससे कलेक्शन शुरू हुआ और चौदह सौ इक्यानवे करोड़ का फंड इकट्ठा हो गया। लेकिन arvind kejriwal ने इसको इन्वायरमेंट के लिए कभी यूज नहीं किया, इसको अपने पास दबा कर रखा रखा और थोड़ा बहुत जो उपयोग किया एडवर्टीजमेंट के लिए, कंसल्टेंट रखने के लिए, वॉलेंटियर बनाने के लिए, आम आदमी पार्टी के लोगों को सेट करने के लिए, जिसका एक नाम सिविल डिफेंस वॉलेंटियर भी था, जिसके पेमेंट को अभी रोक दिया गया है क्योंकि उसकी नियुक्ति में कई गड़बड़ियां पाई गई है। और ये arvind kejriwal ये सारे के सारे फंड को इन्हीं जगहों पर उपयोग करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हर बार कोर्ट के माध्यम से इसको झटका लगा। पहला झटका 2019 में लगा, जब इस फंड को यूज नहीं कर रहा था तो उस समय IOC Indian Oil Corporation Limited जो है उसने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया कि हमारे यहां एच सीएनजी का जो प्लांट लग रहा है उसमें दिल्ली सरकार के कंट्रीब्यूशन की जरूरत है। और ये प्रोजेक्ट जो है यानी हाइड्रोजन सेंट्रिक सीएनजी जो बनाया जा रहा है प्लांट, उसमें दिल्ली सरकार की भागीदारी होनी चाहिए। केंद्र सरकार अपना हिस्सा दे रही है, दिल्ली सरकार नहीं दे रही है। तो उसके बाद दिल्ली सरकार ने कोर्ट के आदेश पर 2019 में 6 करोड़ रुपए दिए और उसके बाद जब फिर से देने की बारी आई तो फिर arvind kejriwal आनाकानी करने लगा और फिर एक साल तक कोर्ट में केस लड़ना पड़ा आईओसी को और फिर इसने कोर्ट से आदेश लाया तो केजरीवाल ने फिर 9 करोड़ रुपया दिया। लेकिन ये 15 करोड़ रुपए के लिए आईओसी को बार-बार कोर्ट जाना पड़ा, जबकि ये फंड क्या था, इन्वायरमेंट के लिए फंड था, पर्यावरण सुरक्षा के लिए फंड था, यहां पर प्रदूषण को रोकने के लिए फंड था, लेकिन फिर भी उसका उपयोग नहीं कर रहा था। लेकिन दूसरी बार इसने फिर जो करीब करीब 60 लाख रुपए खर्च किए, वो दो बार, यानी एक बार 43 लाख और एक बार 16-17 लाख रुपया इसने उस फंड का उपयोग किया, उसमें भी दूसरे मिनिस्ट्री, दूसरे विभाग के अनुरोध पर, और वो अनुरोध था रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री का, और उसमें कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट थे और साथ ही एक और काम था, क्योंकि ये सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा नहीं देता, ये काम था सिविल डिफेंस वॉलेंटियर्स को पेमेंट देना, और उसको जो नियुक्त किया गया था वो तो arvind kejriwal की पार्टी के लोगों को ही नियुक्त किया गया था, इसलिए उसके लिए पैसा देना जरूरी था। लेकिन इससे भी बड़ी बात यह है कि ये तो छोटे-मोटी रकम थी, 15 करोड़ उधर दिया, 60 लाख रुपया इधर दिया, ये 1491 करोड़ में से इतनी छोटी रकम सामान्य होती है। लेकिन जब एक मसला आया आरआरटीएस का, रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम, जो केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार की कंबाइंड योजना है, और उसमें दिल्ली सरकार अपनी भागीदारी नहीं दे पा रही थी। एक बार तो इस दिल्ली सरकार ने 265 करोड़ रिलीज कर दिया, लेकिन 2000 करोड़ से ज्यादा के परियोजना में 700 करोड़ से ज्यादा दिल्ली सरकार को देना था, और फिर जब फंड देने की बारी आई तो आनाकानी करने लगा, और फिर उसके बाद आरआरटीएस supreme court चला गया। supreme court में मामला चला और जब वहां पर मामला गया तो दिल्ली सरकार से सारी रिपोर्ट मांग ली गई कि आप फंड क्यों नहीं दे रहे, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो फिर ये बताइए कि अलग-अलग जगहों पर जो फंड है उसका यूटिलाइजेशन कहां कर रहे हैं। उसके बाद दिल्ली सरकार घबरा गई, लेकिन फिर भी इसने कहा कि हमारे पास इस बात के लिए, इस काम के लिए, इस प्रोजेक्ट के लिए फंड नहीं है। तो दिल्ली सरकार के ऊपर जो उस समय अटॉर्नी जनरल थे, जिन लोगों ने आरआरटीएस के तरफ से पेश हुए थे, उसने कहा कि दिल्ली सरकार का थोड़ा एडवर्टीजमेंट पॉलिसी देख लीजिए, तो supreme court ने तीन साल का सारे प्रचार पर खर्च मंगवाया और पता चला ग्यारह सौ करोड़ रुपया तो इसने प्रचार पर खर्च कर दिया है। इसके बावजूद जबकि supreme court ने पहले ही कई इंस्ट्रक्शन दे रखा था दिल्ली सरकार को कि आप अपने एड दिल्ली एनसीआर में ही दीजिए, आपने एक्सेस एड दिया है जिसके लिए पंचानवे करोड़ रुपए का जुर्माना भी आम आदमी पार्टी पर लगा है। लेकिन फिर भी केजरीवाल को जब यह कहा गया कि ग्यारह सौ करोड़ रुपए का ये जो प्रचार किए हो, क्या उसमें से पांच सौ करोड़ रुपए आरआरटीएस के लिए नहीं दे सकते थे? जब केजरीवाल को धमकी दी गई तो इसने supreme court के आदेश पर पांच सौ करोड़ रुपए रिलीज किए, वो भी इसी ECC फंड का इस्तेमाल करके। लेकिन अभी भी सात सौ दस करोड़ रुपए केजरीवाल दबा के रखा है। और इन्वायरमेंट मंत्री, पर्यावरण मंत्री कौन है? गोपाल राय, जिसने एक बार भी इसका जिक्र नहीं किया कि प्रदूषण से बढ़ती हुई समस्या के समाधान के लिए जो परमानेंट सॉल्यूशन है उसके लिए हम इस फंड का इस्तेमाल करने वाले हैं। ये सिर्फ स्मोक टावर लगाने से काम नहीं चलेगा, अगर इसमें आसपास के राज्यों को कंपनसेशन देना पड़े, कोई दूसरे प्लांट लगाना पड़े, पराली की समस्या से निदान के लिए हम दिल्ली में कोई परमानेंट व्यवस्था करें तो हम इस फंड का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए इस रिपोर्ट के आने के बाद गोपाल राय फंसा हुआ है, क्योंकि इसने इस फंड का इस्तेमाल arvind kejriwal के कहने पर नहीं किया ताकि दिल्ली की स्थिति बदतर रहे और ये लोग भारतीय जनता पार्टी के ऊपर और दूसरी तरफ केंद्र सरकार के ऊपर आरोप पर आरोप लगाते रहे। ये तो गोपाल राय की कहानी है, लेकिन आतिशी मरलेना इनसे भी ऊपर की हैं, क्योंकि वो तो arvind kejriwal की ऐसी चेली हैं जो कि केजरीवाल के स्टाइल में ही बात करती है, केजरीवाल के स्टाइल में ही विक्टिम कार्ड खेलती है। और इसीलिए आतिशी मरलेना को भी एक नोटिस गया है एलजी की तरफ से। ये जो डीसीपीसीआर है, Delhi commission for protection of child rights, ये जो विभाग है ये दिल्ली में बच्चों के शोषण के खिलाफ अभियान चलाता है और उसके शोषण के खिलाफ अभियान के साथ-साथ एक्शन भी लेता है। जैसे चाइल्ड लेबर को रोकने में भी इसकी भूमिका है, उसके शोषण के अलग-अलग तरीके, अगर बच्चों का यौन शोषण हो रहा है स्कूल में और दूसरी जगहों पर, उसके खिलाफ भी अभियान चलाया जाता है। लेकिन इसके फंड को लेकर परेशानी थी। पहले दस पंद्रह लाख रुपए इसके फंड आया करते थे दो हज़ार पंद्रह में, लेकिन इस फंड को धीरे-धीरे बढ़ाया गया। दो हज़ार सत्रह अठारह में इसे डेढ़ करोड़ रुपए किया गया और दो हज़ार बाईस तेईस आते आते पंद्रह करोड़ रुपए किया गया। वो तो अपनी जगह है, इसने फंड बढ़ाया धीरे-धीरे, लेकिन उसका इस्तेमाल कहां कर रहा था? उसका सबसे बड़ा इस्तेमाल ये जो किया जा रहा था वो है कंसल्टेंट नियुक्त करने में, यानी अरब आम आदमी पार्टी और arvind kejriwal के जो लोग विधायक नहीं बन पाए, मंत्री नहीं बन पाए, ना खुश हैं, असंतुष्ट हैं, वो लोगों को सेट करने का एक जरिया इन लोगों ने कंसल्टेंट बनाया था, फेलो बनाया था, जो फेलोशिप दिया जाता था। फेलोशिप पर तो एलजी ने रोक लगा दी और कंसल्टेंट अलग-अलग विभागों के जो हैं उसके पेमेंट को रोका जा रहा है। लेकिन ये जो इस विभाग में कंसल्टेंट नियुक्त किए गए डेढ़ डेढ़ लाख, दो दो लाख रुपए पेमेंट पर, उन लोगों को पैसा और बढ़ाना था, ज्यादा कंसल्टेंट नियुक्त करना था, साथ ही ज्यादा से ज्यादा लोगों को सेट करना था। इसके लिए आतिशी ने एक रिक्वेस्ट भेजा कि इसमें और ज्यादा पैसे की जरूरत है, इसका बजट 15 करोड़ से काम नहीं चल रहा, कम से कम 25-30 करोड़ रुपए होने चाहिए। एलजी ने इस पर ध्यान दिया, फाइल मंगवाई, फाइल खुली, पता चला इसके ऑडिट में बहुत सारी गड़बड़ियां हैं, इसलिए स्पेशल ऑडिट का आदेश दिया और सीधे अकाउंट ब्लॉक कर दिया कि अब जब तक कि स्पेशल ऑडिट की रिपोर्ट नहीं आते हैं तब तक इसको अतिरिक्त पैसा नहीं दिया जा सकता है और जो पैसे खर्च हुए हैं उसका भी हिसाब देना पड़ेगा कि किस आधार पर आपने आम आदमी पार्टी से जुड़े लोगों को कंसल्टेंट रखा और कंसल्टेंट रखने में आपने नियुक्ति की सारी प्रक्रियाओं का सही तरीके से उपयोग किया है कि नहीं। जैसे सिविल डिफेंस वॉलंटियर्स के समय, जैसे कि फेलो के समय हुआ था, जो कि आम आदमी पार्टी ने नियुक्त किया, सबका पेमेंट बंद कर दिया गया क्योंकि नियुक्तियों में गड़बड़ियां थी। ऐसे ही कई कमीशन में भी ऐसे ही लोग नियुक्त किए गए हैं, इसलिए एलजी ने नोटिस भेजा है। आतिशी भी फंसी है, गोपाल राय भी फंसे हैं इस रिपोर्ट के कारण। तो आम आदमी पार्टी में परेशानी इस बात के लिए है कि केजरीवाल के बाद अगला कौन, क्योंकि केजरीवाल जिन लोगों का नाम आगे करता है वो विवादों में नहीं बल्कि जांच के दायरे में आ जाते हैं, चाहे गोपाल राय हो या आतिशी हो। पहले ही सत्येंद्र जैन जेल के अंदर और बाहर हो रहे हैं। संजय सिंह की बात छोड़ दीजिए, वो राज्यसभा में है, दिल्ली में विधान परिषद नहीं है। वो अगर मुख्यमंत्री बनते भी तो उनको 6 महीना के अंदर किसी को हटा के फिर से विधानसभा का चुनाव लड़ना पड़ता, लेकिन फिर भी वो भी जेल के अंदर है। मनीष सिसोदिया जेल के अंदर है, केजरीवाल जाने वाला है। अब बचे हुए लोगों में कैलाश गहलोत पर जिम्मेदारी नहीं दी जा सकती, वो पब्लिक फिगर नहीं है। गोपाल राय की बात चल रही थी, आतिशी की बात चल रही थी, सौरभ भारद्वाज के ऊपर arvind kejriwal को भरोसा नहीं है, इसलिए उनके कुछ मंत्रालय छीने जा रहे हैं। पहले भी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर बनाया था 49 दिन की सरकार में, और उसके बाद जैसे ही गवर्नमेंट आई फिर से पूर्ण बहुमत की, तो सौरभ भारद्वाज को किनारा कर दिया था। बाद में धीरे धीरे थोड़े विश्वास में आए तो इस बीच मंत्री बनाया है, लेकिन विश्वसनीयता नहीं है केजरीवाल के नजरों में। तो इसलिए जो लोग बचे हैं वो भी जेल जाने की तैयारी में हैं। केजरीवाल के करप्शन की पोल ऐसे खुली है कि सारा का सारा कैबिनेट जो इनके मंत्री हैं वो सारे के सारे जेल जाने की तैयारी में लगे हुए हैं। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।